प्रियंका वाड्रा ने तो अपने पिता राजीव गांधी और अपने पिता के नाना नेहरू को ही फंसा दिया। यकीन नहीं होता तो आपको कुछ चीजें दिखाता हूं, जरा बड़े ध्यान से समझिएगा। 1948 में एक शख्स ने महात्मा गांधी की हत्या कर दी, तो बदले में Congress ने क्या किया? आपको पता हो या ना हो, अधिकतर लोगों को शायद नहीं पता होगा, आजाद भारत के इतिहास का पहला दंगा हुआ और हां, ये कांग्रेसी नेताओं ने ही कराया था। लेकिन जानते हैं, उस दंगे को जवाहरलाल नेहरू ने जस्टिफाई किया था। एक्सक्लूसिव बाइट आपको सुना रहा हूं, 1948 की है, सुन लीजिए।
और आखिर में वो ज़बरदस्त सदमा हमको पहुंचाया कि हमारे देश के राष्ट्रपिता उनको उनको ख़त्म किया। उसका एक ज़बरदस्त असर देश पर हुआ और हो नहीं था।
देख रहे हैं ना। और इसके बाद 1984 में प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या हुई, तो क्या हुआ? कांग्रेसी नेताओं ने ही देश में सबसे बड़े सिख नरसंहार को अंजाम दिया। लेकिन जानते हैं, बुरा तो यह है दोस्तों कि प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने उस समय इस, इस सिख दंगे को भी जस्टिफाई किया था। सुन लीजिए,
इंदिरा जी की हत्या हुई थी तो हमारे देश में कुछ दंगे फसाद हुए। हमें मालूम है कि भारत की जनता के दिल में कितना क्रोध आया, कितना गुस्सा आया और कुछ दिन के लिए लोगों को लगा कि भारत हिल रहा है। लेकिन जब भी कोई बड़ा पेड़ गिरता है तो धरती थोड़ी हिलती है।
देख रहे हैं ना। हालांकि जानते हैं दोस्तों, बाद में Sonia Gandhi ने इस पर माफी तो मांगी, लेकिन प्रियंका गांधी पर आइए। जब हमास के आतंकियों ने इजराइल पर हमला किया, बच्चों और महिलाओं की बर्बर हत्या की, अमानवीय बर्ताव किया, तो Rahul Gandhi या प्रियंका वाड्रा तो चुप रहे, मगर जैसे ही इजराइल ने हमास पर हमला किया तो इन्हें महात्मा गांधी की याद आ गई। प्रियंका वाड्रा सदमे में है दोस्तों। दरअसल प्रियंका वाड्रा ने न केवल नेहरू और राजीव गांधी के कुतर्क को आगे बढ़ाने का काम किया, बल्कि उन सारे पुराने जख्मों को हरा कर दिया है। और आज मैं इसी को डिकोड कर रहा हूं। साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल।
इजराइल हमास युद्ध को दोस्तों कई दिन हो चुके हैं, अब भी मीडिया में यही खबरें सुर्खियां बनी हुई हैं और भारत की नजर विशेष तौर पर लगी हुई है और भारत की क्या पूरी दुनिया की लगी हुई है। लेकिन भारत के अंदर जिस प्रकार से लेफ्ट लिबरल गैंग अपने रिएक्शन को दे रहा है वो बड़ा हैरान करने वाला दोस्तों, क्योंकि ये तो विदेश नीति का मामला है, सरकार को अच्छी समझ होती है, लेकिन छोटी-छोटी बातों में जिस तरह की चीजें हो रही हैं, अगर आप उससे अनजान हैं तो यकीन मानिए ये आपके भविष्य के लिए भी बड़ा महत्वपूर्ण है। कैसे मैं आपको दिखाता हूं, आप देखिए एक नमूना। कल यानी 28 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र संघ में इजराइल के खिलाफ जॉर्डन और उनके समर्थित देशों ने एक प्रस्ताव रखा, जिसमें इजराइल की निंदा करते हुए मानव अधिकारों को बनाए रखने की बात कही गई है। लेकिन इस प्रस्ताव में बड़ी विचित्र बात यह है कि इसमें हमास ने जो कुकृत्य किया, आतंकी हमला किया, बर्बर व्यवहार किया, उसकी चर्चा नहीं है, उसके बारे में कोई बात ही नहीं है। अब ऐसे प्रस्ताव पर क्या करना चाहिए भाई? प्रधानमंत्री मोदी ने, भारत ने, मोदी सरकार ने मतलब मत में हिस्सा न लेना ही बेहतर समझा और मतदान से भारत दूर रहा। लेकिन इसके बाद कनाडा ने एक प्रस्ताव रखा और उस प्रस्ताव में हमास के आतंकी कुकृत्य की निंदा की गई थी, उस पर भारत साथ खड़ा रहा, भारत ने उसे समर्थन दिया। लेकिन अब भारत में आइए, भारत का जो लेफ्ट लिबरल गैंग है दोस्तों, जो पूरा का पूरा सिस्टम, उसको बड़े ध्यान से देखिए। हजारों किलोमीटर दूर हुई इस घटना पर ऐसी प्रतिक्रिया हुई, ऐसी प्रतिक्रिया हुई कि इन सारे लोगों ने आसमान सिर पर उठा लिया। इंडिया अलायंस के सभी पार्टियां और उनका इकोसिस्टम भारत सरकार के इस फैसले के खिलाफ खड़ा हो गया। बड़े ध्यान से इन चीजों को समझिएगा अभी दोस्तों, मैं तो आपको तथ्य भी रख रहा हूं। ये पूरा इकोसिस्टम चाहता क्या था? ये इकोसिस्टम चाहता ये था दोस्तों कि भारत सरकार आतंकी संगठन हमास के आतंक का विरोध ना करे और इजराइल का विरोध करे। और इस पर सबसे अधिक जो हैरानी मुझे हुई और आपको भी होगी, Congress नेता और Rahul Gandhi की बहन प्रियंका वाड्रा का जो बयान है वो हैरान करने वाला रहा। उन्हें शर्म महसूस हो रही थी कि भारत ने ऐसा कर दिया, उनका ये रिएक्शन था और वो गमगीन थी। उनके लिए तो मानो दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। और ऐसा दुख दोस्तों, ऐसा दुख, ये Gaza की बात बता रहा हूं आपको कि उन्होंने महात्मा गांधी को याद करते हुए कहा कि यदि दुनिया में लोग आंख के बदले आंख निकालते रहेंगे तो दुनिया रहने लायक नहीं बचेगी।
सुनकर तो बड़ा अच्छा लगता है। देखिए, कहीं भी कोई भी घटना होती है दोस्तों, मानव पर, इंसान पर अत्याचार होता है तो बुरा लगता है, लगना भी चाहिए। लेकिन ये जो इनको बुरा लगता है ना, ये बड़ा एक तरफा है। और इसीलिए बड़े ध्यान से सुनिए और समझिए और सोचिए दोस्तों, हमास के आतंक को खत्म करने के लिए इजराइल जब कार्रवाई करता है तो उसमें मारे गए लोगों को याद करके ये प्रियंका वाड्रा दुखी हो रही हैं, भारत को वोट न करने के लिए कोस रही हैं। लेकिन जरा सोचिए, जब इजराइल, इजराइल के लोग शांति से अपने घर में, अपने काम में व्यस्त थे, उस समय चुपचाप पीठ पीछे हमास के आतंकी हमला करते हैं, जबरदस्ती घुसकर हमला करते हैं, तब तो प्रियंका वाड्रा चुप रही, तब तो ये मानवता की बात याद नहीं आई, तब तो वो सारी चीजें गायब हो गई, उनको कुछ फर्क नहीं पता चला उससे। और याद रखिए, पूरा लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम दोस्तों इसी कुतर्क को मानकर भारत सरकार और प्रधानमंत्री मोदी को नसीहत दे रहा है। अब एक मैं आपको दिखाता हूं, लोकसभा में Congress पार्टी के उपनेता गौरव गोगोई नसीहत दे रहे हैं। क्या दे रहे हैं, बड़े ध्यान से ये भी देखिए। In this vote, India under PM Modi has shown a significant departure from the global south. Its vote doesn't behove a land that gave birth to Gautam Buddha, Ashok, Mahatma Gandhi and Pandit Nehru. Pandit Nehru, अभी ध्यान से सुनिए। PM Modi must not sacrifice the Indian value of universal humanitarianism. Pandit Nehru, अरे भाई पंडित नेहरू का ही तो अभी बयान सुनाया ना कि महात्मा गांधी की हत्या हुई, उसके बाद सैकड़ों हजारों ब्राह्मणों की, चितपावन ब्राह्मणों की हत्या कर दी गई और उसको तो जस्टिफाई किया उन्होंने। तो आप पंडित नेहरू का उदाहरण देकर बचाएंगे तो आप समझिए कितना डबल स्टैंडर्ड है। और वहीं इस इकोसिस्टम के पत्रकार Vinod Kapri वसुधैव कुटुंबकम पाठ का याद दिला रहे हैं, पाठ की याद दिला रहे हैं। आप देखिए क्या लिखते हैं, नागरिकों की सुरक्षा, कानूनी और मानवीय कर्तव्य को निभाने की यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली की वोटिंग में दुनिया को, बड़े ध्यान से देखिए, वसुधैव कुटुंबकम का पाठ पढ़ाने वाले भारत ने हिस्सा ही नहीं लिया। यह भारत का मजाक उड़ा रहे हैं, भारत का। इन्होंने मान लिया कि मोदी सरकार मतलब भारत ही हो गया, भारत ने हिस्सा नहीं लिया। आप समझिए, जब हमास ने हमला किया तब तो आपको इन चीजों की याद नहीं आई, लेकिन अब आपको याद आ रही है। और एक दिखाता हूं, Siddharth वरदराजन शर्म से सिर झुकाने की सलाह प्रधानमंत्री मोदी को दे रहे हैं। Hang your heads in shame, Narendra Modi and Doctor Jaishankar. India refuses to back landslide UN General Assembly call for humanitarian truce in Gaza.
है ना, बड़ा बड़ा विचित्र है दोस्तों। ये सिर्फ एक तरफा है, एक तरह की सोच है। और एक दिखाता हूं, Seema Chishti इसे नैतिकता का दिवालियापन बता रही है, moral bankruptcy of the present Indian regime ये कह रही हैं। अब समझ रहे हैं ना कि कैसे एक आतंकी संगठन को बचाने के लिए नैतिकता की दुहाई दी जा रही है, और इसी को डब, इसी डबल स्टैंडर्ड को दोस्तों पूरी दुनिया के सामने पेश किया जा रहा है। मगर ये सारी चीजें सिर्फ कहने की होती, जैसे ये सोशल मीडिया में कहते हैं, माहौल बनाते हैं, तब तक तो ठीक था, चलिए मान लिया पल भर के लिए, वैसे तो ये भी बुरा है, लेकिन बात तो इससे आगे बढ़ गई। कैसे? आप देखिए, हमास के आतंक के समर्थन में केरल में इसी इकोसिस्टम की एक पार्टी है इंडियन मुस्लिम, muslim league, उसने रैली की। और जानते हैं रैली में क्या किया? सुनकर माथा पकड़ लेंगे। ये भारत में ही हो सकता है दोस्तों, ये डबल स्टैंडर्ड सिर्फ यहीं दिख सकता है। आप देखिए केरल में जो रैली हुई, इसमें हमास के नेता खालिद को ऑनलाइन संबोधित करने के लिए बुलाया, उन्होंने संबोधित किया, और इस रैली में नारे क्या लग रहे थे ये भी जानना बड़ा जरूरी है। इस रैली में ना-, नारे लग रहे थे, बुलडोजर हिंदुत्व को उखाड़ फेंको, बुलडोजर हिंदुत्व को उखाड़ फेंको। अब बुलडोजर किसके लिए सिंबल है आप जानते हैं, योगी जी के लिए हिंदुत्व। आप सिर्फ बातों को पकड़िए और समझने का प्रयास कीजिए कहां से क्या चीजें जुड़ रही हैं। इतना तो समझ में आ रहा है ना दोस्तों कि कहां से कैसे सारी चीजें एक जगह जाकर जुड़ जाती हैं। जिस आतंकी संगठन हमास ने इजराइल में आतंक का तांडव मचाया, उसके समर्थन में केरल में रैली होती है और रैली में एक और नेता शामिल होते हैं। कौन? Congress नेता Shashi Tharoor. और इस रैली में भारत की राष्ट्रवादी सरकार को उखाड़ फेंकने की बात की जाती है, यही कनेक्शन है। और ये इंडियन मुस्लिम कौन है? Indian muslim league, आप जानते हैं ना, जिसे Rahul Gandhi ने सेक्युलर कहा था। ये हमास का समर्थन करने के लिए उतरी है ये पार्टी, और Rahul Gandhi इसे धर्मनिरपेक्षता का प्रमाण पत्र देते हैं। पुराना बयान है, सुन लीजिए।
Muslim League is a completely secular party. Right. There's nothing non-secular about the Muslim League.
अब एक और बात देख लीजिए, जब ये बात हो ही रही है कि Rahul Gandhi के लिए Indian muslim league धर्मनिरपेक्ष संगठन है, राष्ट्रवादी पार्टी है, लेकिन उनके लिए आरएसएस क्या है? फासिस्ट, फंडामेंटलिस्ट। बयान सुनिए,
One organization called the RSS, fundamentalist fascist organization, has basically captured pretty much all of Indian, India's institutions.
देख रहे हैं ना, चलिए पल भर के लिए मान लेते हैं आपके लिए आरएसएस फासिस्ट पार्टी है, लेकिन जिस संगठन के साथ आप बैठते हैं, उठते हैं, जिससे चंदा लेते हैं, उस संगठन को क्या कहेंगे? ये वही संगठन है दोस्तों जिसके मुखिया जाकिर नायक हैं और जो बांग्लादेश में आतंकी हमला कराने वालों को तैयार करता है। मैं जो कह रहा हूं ना, आपको रिपोर्ट भी दिखा रहा हूं, आप देख लीजिए। और ये आतंकी हमला क्या है ये भी बता देता हूं, वो भी समझ लीजिए। बांग्लादेश में 2 जुलाई 2016 को ढाका के बेकरी में आतंकवादियों ने रमजान के महीने में बंधक बनाकर 20 लोगों को मार दिया था। और जिन लोगों ने मारा उसको प्रेरित किसने किया, यह भी तो सवाल है। उसको प्रेरित करने वाला कोई और नहीं, जाकिर नायक है। और जाकिर नायक के ही फाउंडेशन से राजीव गांधी ट्रस्ट को डोनेशन मिलता था। आप सिर्फ कनेक्शन देखिए और इसी आधार पर जो जाकिर नायक फाउंडेशन से राजीव गांधी ट्रस्ट को डोनेशन मिला दोस्तों, इसी आधार पर राजीव गांधी ट्रस्ट को विदेशी डोनेशन का जो लाइसेंस मिला हुआ था उसे कैंसिल कर दिया गया। और यही नहीं, आपको एक और कनेक्शन दिखाता हूं। अभी तो मध्य प्रदेश में चुनाव हो रहा है ना, यहां सबसे दिग्गज नेता पूर्व मुख्यमंत्री कौन? दिग्विजय सिंह, कमलनाथ के सबसे बड़े सहयोगी। कमलनाथ और दिग्विजय दो ही बड़े चेहरे हैं। उस दिग्विजय सिंह के लिए जाकिर नायक क्या है, कैसे गुणगान करते हैं, आज ये भी सुनना जरूरी है, जरा सुनिए ना।
मैं हुजूर डॉक्टर जाकिर नायक साहब का बहुत आभारी हूँ। इतनी बड़ी महफिल को मैंने कभी मुझे बोलने का मौका नहीं मिला, इसलिए आपको मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। डॉक्टर जाकिर साहब का मैंने बहुत नाम सुना था, मिलने का मौका भी मिला और मुझे इस बात की खुशी है कि वे शांति का संदेश पूरे विश्व में फैला रहे हैं।
इसका मतलब क्या है दोस्तों, इस बयान को सुनकर के Congress हो या लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम का कोई भी पार्टी, शख्स, इन लोगों के लिए जाकिर नायक हो या हमास, ये इनके लिए विश्व में शांति फैलाने का काम करते हैं। और ये बात कोई और नहीं, Congress के तो नेता ही कह रहे हैं। एक और उदाहरण दिखा देता हूं लगे हाथ, तभी आपको सारी चीजें क्लियर होंगी। Congress के नेता और पूर्व उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी तो उस संगठन के कार्यक्रम में जोर शोर से हिस्सा लेते रहे जो भारत को 2047 तक इस्लामिक राष्ट्र बनाने की योजना पर काम कर रहा था। कौन सा संगठन जानते होंगे दोस्तों, पीएफआई की बात कर रहा हूं। इसीलिए पीएफआई युवाओं को भर्ती करके पूरे देश में इस योजना पर काम कर रहा था। और आखिर में जिस संगठन को लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम Indian Muslim league की तरह सेक्युलर मान रहा था, पीएफआई को भी सेक्युलर मान रहा था, वो तो एक आतंकी संगठन था ना दोस्तों। और इसीलिए तो 2022 में मोदी सरकार ने या भारत सरकार ने उसे बैन कर दिया।
एक बात बड़े ध्यान से समझ लीजिए, Congress और ये पूरा का पूरा इकोसिस्टम जिस तरीके से आज हमास के खिलाफ खड़ा नहीं हो रहा है, उसी तरीके से उससे पहले पीएफआई के खिलाफ भी खड़ा नहीं होता था। और यही नहीं, ये उन आतंकियों का विरोध भी नहीं करते दोस्तों जो भारत पर आतंकी हमला करते हैं। आप याद कीजिए, जब भारत के पुलवामा पर हमला किया गया और उसके बाद बालाकोट स्ट्राइक की गई, तो इस इकोसिस्टम का मैं सैम पित्रोदा के का बयान सुना रहा हूं, वो इसका विरोध करते थे और बोलते थे क्या पूरा देश करता है क्या? दो चार लोगों ने कर दिया तो पूरे देश को ही आप वो कर देंगे, कटघरे में खड़ा कर देंगे। पाकिस्तान के बचाव में खड़े हो गए थे। बयान सुन लीजिए।
Attacks happen all the time. Attacks attack happened during what was this uh, Mumbai Taj Hotel and Oberoi Hotel. Okay, I mean we could have then reacted and just send our planes, but that's not the right approach, according to me. That's not how you deal with world. Okay, because eight people come and do something, you don't jump on the entire nation. It doesn't work that way.
देख रहे हैं ना? और इतना ही नहीं, Rahul Gandhi के ये जो प्रिय शख्स हैं सैम पित्रोदा, भारत के खिलाफ माहौल बनाने के लिए इन आतंकियों का ढाल बन गए, खड़े हो गए और इनके मारे जाने का भारत की सेना से सबूत मांग रहे थे। सुन लीजिए।
We need to know the facts. If you say 300 people were killed, I need to know that. We all need to know that. People of India need to know that.
तो कुल मिलाकर के दोस्तों, ये जो पूरा इकोसिस्टम है ना, इन इस इकोसिस्टम की सोच एकदम एक जैसी है। आपको अलग-अलग नजरिया मिलेगा, अलग-अलग तरीके मिलेंगे, अलग-अलग रास्ते मिलेंगे और जहां रास्ते समझ में नहीं आएंगे वहां कोई ओट दे देंगे। जैसे India नाम दिया गया ना, India नाम इसीलिए दिया गया कि जितनी गलत हरकतें हैं, चाहे वो सांप्रदायिकता का काम करना हो, हिंदुत्व के खिलाफ काम करना हो, भ्रष्टाचार के खिलाफ ढाल बनना हो, परिवारवाद को बचाना हो, तो नाम क्या होगा? India के लिए लड़ रहे हैं, India वाले लड़ रहे हैं। सुनकर अच्छा लगता है ना। तो वैसे ही दोस्तों, ये जो पूरी कवायद चल रही है ना, वो सिर्फ कुछ चीजों को बचाने के लिए, और उसमें जो सबसे प्रमुख चीज है वो है तुष्टिकरण। तुष्टिकरण इस देश के लिए एक ऐसा रोग बन चुका है जिसे आगे बढ़ाने के लिए धर्मनिरपेक्षता की आड़ में ये काम किया गया और आज भी वही चल रहा है। इससे सचेत रहने की जरूरत है। बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे निवेदन है साथियों कि आप मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।